Hello friends, welcome to my YouTube channel आज का हमारा English alphabet में next type का question है next type का question कुछ इस तरीके का होगा कि यहाँ पर कोई एक सब्द दे रखा होगा और उसके alphabet का प्रियोग करके यह कहेगा कि या तो कि निमलिकित में से कौन सा सब्द बनाया जा सकता है या यह कहेगा कि निमलिकित में से कौन सा सब्द नहीं बनाया जा सकता है तो सबसे पहले हम सीखेंगे कि एक alphabet यानि एक सब्द के alphabet के माद्दम से कौन सा सब्द बनाया जा सकता है आईए देखते हैं पहला question क्या रहा है कि सब्द heartless के अक्षरों का प्रियोग करते हुए निमलिकित में से कौन सा सब्द बनाया जा सकता है तो देखिए जैसे यहाँ पे पहला option है S A F E यानि कि इस question को करने से पहले सबसे पहले जो main बात यह है जो ध्यान रखने वाली बात यह है कि यहाँ पर जो भी आपका सब्द है उसका प्रियोग जब कर रहे हैं उसके alphabate का प्रियोग कर रहे हैं अगर यहाँ पर सब्द में कोई alphabate एक ही बार दे रखा है और option में वो alphabate दो बार दे रखा है कहीं भी तो वो हमारा option गलत होगा कहने का मतलब यह है कि यदि कोशन में एक एल्फावेट A की बार है तो आप्सन में भी वो A की बार होना चाहिए आईए देखते हैं कैसे करेंगे देखिए S A F E देखिए S है A B है F F कहीं नहीं है यानि ये F ना होने की बज़े से ये बारा सब्द नहीं बनाया जा सकता दूसरा देखिए हील H H भी है E भी है A भी है और L और L भी है तो इस तरीके से आपका ये दूसरा ओप्सन यहाँ पर बनाया जा सकता है तो बहुत ही easy question होता है यहाँ कुछ भी करने के डिक्कत नहीं होती simple question होता है आईए देखिए next question देखते है देखिए next question है हमारा journalist सब्द के अक्षरों से निम्लिकित में से कौन सा सब्द बनाया जा सकता है तो देखिए क्या करना है J है O है U B है R B है N B है लेकिन E कहीं भी नहीं है इदेखिए E नहीं होने की वज़े से ये हमारा option नहीं बन पाएगा यानि ये हमारा option नहीं बन दा है nation अब देखना ये सबसे मुख्य बात यहाँ पर क्या है देखिए journalist यानि यहाँ पर N है यहाँ पर N है ये देखिए N है लेकिन यहां भी N दे रखा है लेकिन दो बार दे रखा है आपके सब्द में एक बार दे रखा है और option में दो बार दे रखा है बाकी और alphabet देखिए A है तो A यहां भी है T है तो T यहां भी है I है तो I यहां भी है O है तो O यहां भी है और N भी दे रखा एक बार लेकिन option में दो बार N दे रखा है सब्द में एक बार है option में दो बार है तो यहां से इस तरीके से यह आपका सब्द नहीं बनाया जा सकता tourist देखिए यहां पर T एक बार यह दे दिया एक बार यह दे दिया लेकिन सब्द में हमारा टूरिस्ट में जन्रलिस्ट में एक ही बार T दे रखा है तो इस तरीके से ये बाला भी हमारा नहीं बनेगा अब next चार ओप्शन में एक ही बचा तो भाही उत्तर होगा लेकिन फिर भी हम उसको एक बार देखते हैं रेशियो तो देखिए R है बिल्कुल है साब A A B है T T B एक बार है I I B एक बार है O O B आ गया और N N B एक बार सिंगल बार आ गया तो इस तरीके से हमारा यहां के कोश्चन के लिए क्या आंसर होगा R A T I O N या ओप्शन D इस कोश्चन के लिए क्या आंसर होगा D तो कहने का मतलब क्या है कि यहां पर हम कुछ भी कोश्चन हो आपसे बनवाने के लिए कहे या फिर आपसे कोश्चन बनाने के लिए कहे, सब्द बनाने के लिए कहे या फिर यह कहे कि निमनिखित मेंसे कौन सा सब्द नहीं बनेगा तो देखिए next question क्या कह रहा है यहाँ पर देखिए क्या कह रहा है कि नहीं बनाया जा सकता देखिए यह कह रहा है नहीं बनाया जा सकता नहीं बनाने की बात कर रहा है पिछले question जो था वहाँ पर कह रहा है कि निम्रिकित में से कौन सा सब्द बनाया जा सकता है यहां कह रहा है कि नहीं बनाया जा सकता तो करना क्या है देखिए आपका ये सब्द है University University से देखिए S, I, T, E S भी है, I भी है और T भी है, और E भी है तो ये वाला तो बनना है Virus देखिए BB है, I भी है RV है और U भी है और SB है यानि ये वाला भी बनना है True देखिए कहां TB आ गया, RB आ गया U भी आ गया, और EB आगया यानि ये वाला भी बनना है Next देखते है Universe तो UNIBER SB आ गया लेकिन देखिए यहां पर यह दो बार E आये हैं लेकिन हमारे सब्द में हमारे सब्द में एक ही बार E दे रखा है तो इस तरीके से निमलिखित में से कौन सा सब्द नहीं बनाया जा सकता तो कौन सा सब्द नहीं बनाया जा सकता यह वाला सब्द नहीं बनाया जा सकता चलिए next question देखते हैं सब्द examination सब्द के अक्षरों के प्रियोग करते हुए निमलिखित में से कौन सा सब्द नहीं बनाया जा सकता तो देखिए क्या कह रहा है पहला सब्द हमने लिया बात क्या कर रहा है कि कौन सा सब्द नहीं बनाया जा सकता नहीं की बात कर रहा है तो देखिए हमने पहला option लिया E है E हाँ भी है यहाँ भी है X यहाँ भी है A भी है M भी है I भी है और N भी है और देखिए अब यहाँ पर क्या है दो बार E दे रखा है लेकिन आपके सब्द में एक ही बार E दे रखा है तो इस तरीके से नहीं बनाने की बात कर रहा है तो हमारा यह पहला वाला ही option यहाँ पर उत्तर हो गया क्योंकि अलफा बेटों की अगर हम बात करें तो देखिए यहाँ पर E है तो हमने E रख लिया लेकिन एक बार और E का प्रेयो हो गया लेकिन हमारे सब्द में एक ही बार E दे रखा है तो इस तरीके से हमारा यह पहला ही option हो गया क्योंकि हम किसी भी अक्षर को अगर सब्द में एक बार दे रखा है तो जो option है बहाँ पर बनाने के लिए कम से कम अगर यहां दो बार है तो यहां भी दो बार होना चाहिए बस सबसे महत्पूर बात इस टाइप के प्रसनों को हल करने के लिए यही मुख्य बात है कि अगर सब्द में दो बार दे रखा है तो option में भी दो बार मिल जाए तो समझ दीजिए आपका उत्तर सही हो गया आज का English Alphabet में यह बहुत ही easy type का question था इस तरीके से हमने अंग्रेजी बर्ण माला के हर type के question को cover करते हुए इसके type 1, type 2 के इसाब से video बनाई है और सबसे मुख्य बात यह है कि यहां पर हमने English Alphabet के जो सारे ही type के question है हमें उनका एक-एक type बनाकर सभी type की video YouTube पर upload कर दी है आप उनको बहुत ही आराम से एक-एक करके देख सकते हैं और जहां भी आपको किसी भी type में कोई समस्या आए क्याज कोई भी problem हो तो आप नीचे दिये हुई link पर आप उस question को share कर सकते हैं और प्रूज सकते हैं आज के लिए बस इतना ही जल्दी मिलते हैं एक next topic के साथ next video में धन्यवाद